लोकसभा चुनाव का महासमर शुरू हो चुका है। 19 अप्रैल से अलग-अलग राज्यों में 7 चरणों में 1 जून तक वोटिंग होगी। 4 जून को रिजल्ट आ जाएगा। राजस्थान में दो चरणों में वोटिंग होगी। यहां 19 और 26 अप्रैल को वोटिंग होगी। तो चुनावी रण का दिन, तारीखें सब तय हो चुकी हैं, लेकिन राजस्थान में अभी भी पार्टियों को टिकट फाइनल करने के लिए जूझना पड़ रहा है। भाजपा और कांग्रेस दोनों ही पार्टियां अभी आधी ही सीटों पर अपने कैंडिडेट्स डिक्लेयर कर पाई हैं। भाजपा ने यहां 15 सीटों पर अपने कैंडिडेट डिक्लेयर किए हैं, वहीं कांग्रेस ने महज 10 सीटों पर अपने कैंडिडेट फाइनल किए हैं। तो पार्टी स्तर पर कांग्रेस और भाजपा दोनों को ही इस इलेक्शन को मैनेज करने में पसीने छूट रहे हैं। अभी दोनों ही दलों ने कुल मिलाकर 25 सीटों पर ही अपने उम्मीदवार चुनाव मैदान में उतारे हैं और स्थानीय स्तर पर इनका विरोध शुरू हो चुका है। विरोध करने वाले अपनी ही पार्टियों के कार्यकर्ता हैं जो बरसों से पार्टी लाइन से जुड़कर अपनी सेवाएं दे रहे थे, संघर्ष कर रहे थे और जिनके खिलाफ वे संघर्ष कर रहे थे, दल बदलवा कर उन्हीं को पार्टियों ने अब टिकट दे दिया है। ऐसे में भितरघात का खतरा बना हुआ है। दोनों ही पार्टियां अभी बची हुई सीटों का टिकट फाइनल करने पर और भी ज्यादा मंथन कर रही है। प्रदेश की आधा दर्जन से ज्यादा सीटें ऐसी हैं जहां हालात दोनों ही पार्टियों के लिए चुनौतीपूर्ण बने हुए हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं बांसवाड़ा लोकसभा सीट की। भाजपा ने इस सीट पर अपनी जीत को आसान बनाने के लिए कांग्रेस के महेंद्रजीत सिंह मालवीय को पहले bjp ज्वाइन करवाई, फिर टिकट दे दिया। कांग्रेस छोड़कर भाजपा में आए मालवीय की जीत की राह लेकिन अब इतनी आसान भी नहीं रही। मालवीय के खिलाफ बरसों से संघर्ष कर रहे उस बांसवाड़ा क्षेत्र में भाजपा कार्यकर्ताओं में अंदर ही अंदर पार्टी के खिलाफ नाराजगी है और पार्टी के इस फैसले पर भी। इसके अलावा राजस्थान की हॉट सीटों में से एक है चित्तौड़गढ़ लोकसभा सीट। यहां भी चुनौती पहले से मुंह बाए खड़ी है। इस चुनौती का नाम है विधायक चंद्रभान आक्या। bjp ने चित्तौड़गढ़ से पार्टी प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी को टिकट दिया है। उधर विधानसभा चुनाव में टिकट काटे जाने से खफा चंद्रभान आक्या ने उस वक्त खुलेआम सीपी जोशी को जमकर कोसा था। इस दौरान भाजपा कार्यकर्ताओं और आक्या समर्थकों ने सीपी जोशी के खिलाफ जमकर नारा-, नारेबाजी और प्रदर्शन भी किए थे और चंद्रभान आक्या टिकट काटे जाने पर यहां से निर्दलीय चुनाव लड़कर विधायक बने हैं। अब हालांकि मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने आक्या और जोशी में मुलाकात तो करवाई है ताकि इस सीट पर सीपी जोशी को नुकसान न उठाना पड़े, लेकिन इस मुलाकात को सुलह नहीं कहा जा सकता। ऐसे में चित्तौड़गढ़ लोकसभा सीट पर bjp को भितरघात का सबसे ज्यादा खतरा है। कुछ ऐसी ही स्थितियां नागौर में बनी हैं। कांग्रेस छोड़ भाजपा में आई ज्योति मिर्धा को भाजपा ने यहां से अपना उम्मीदवार चुना है। उनको भाजपा ने विधानसभा चुनाव में भी टिकट दिया था, लेकिन वे हार गई थी।
जाट वोटों का समीकरण सेट करने के लिहाज से फिर से भाजपा ने उन पर विश्वास जताया और लोकसभा चुनाव में भी उनको उतार दिया। लेकिन भाजपा कार्यकर्ताओं में अब अंदर खाने काफी आक्रोश है। ज्योति मिर्धा तीन बार कांग्रेस के टिकट पर लोकसभा चुनाव लड़ चुकी हैं। एक बार वे कांग्रेस से लोकसभा सांसद भी रही हैं, लेकिन कांग्रेस छोड़ भाजपा में आई ज्योति मिर्धा के लिए यहां बड़ी चुनौती है। अब बात करेंगे राजस्थान की एक और हॉट सीट की, जहां से केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत को भाजपा ने फिर से टिकट दिया है। यहां से उनके लिए शेरगढ़ से भाजपा विधायक बाबू सिंह राठौड़ खतरा साबित हो सकते हैं। दोनों नेताओं में कुछ महीनों तक संबंध अच्छे नहीं रहे हैं। गजेंद्र सिंह शेखावत के खिलाफ बाबू सिंह राठौड़ हमेशा खुलकर बोले हैं। शेखावत को लोकसभा टिकट दिए जाने पर भी वे नाराजगी जता चुके हैं। शेखावत ने भी बाबू सिंह राठौड़ पर उनके काफिले पर पथराव करने का आरोप लगाया था। पुलिस में मामला भी दर्ज हुआ था, कुछ गिरफ्तारियां भी हुई थी। राठौड़ भी कार्यकर्ताओं को लेकर धरने पर बैठ गए थे। अब सीएम भजनलाल ने दोनों की मुलाकात करवाई है, साथ में फोटो सेशन भी करवाया है। फोटो में तो दोनों हाथ पकड़े दिख रहे हैं, लेकिन कहा नहीं जा सकता मन में क्या चल रहा है। तो कहीं ना कहीं इस सीट पर भी भितरघात का अंदेशा है। भाजपा के साथ ही कुछ ऐसा ही पेच फंसा हुआ है कई सीटों पर कांग्रेस के साथ भी, क्योंकि कांग्रेस ने भी टिकट वितरण में कुछ ऐसे ही फैसले लिए हैं। यहां कांग्रेस की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही है। भाजपा ने यहां से पूर्व सांसद rahul kaswa का टिकट काट दिया था और कांग्रेस ने उन्हें लपक लिया और पार्टी ज्वाइन करवाकर कस्वा को चूरू से उम्मीदवार बना दिया। अब rahul kaswa पीढ़ियों, पीढ़ियों से भाजपा से जुड़े रहे हैं। भाजपा से टिकट नहीं मिलने के बाद कांग्रेस में आए हैं। दूसरी ओर लगातार दो बार से भाजपा के टिकट पर सांसद बने हैं। ऐसे में उन्हें कांग्रेस का टिकट दिए जाने से स्थानीय कांग्रेस कार्यकर्ताओं में खासी नाराजगी है। ऐसे में यहां भी भितरघात का खतरा दोनों तरफ से बना हुआ है, मतलब कांग्रेस को भी नुकसान हो सकता है, bjp को भी। इसके अलावा बाड़मेर जैसलमेर सीट पर कांग्रेस ने इस बार उम्मेदाराम बेनीवाल को चुनाव मैदान में उतारने का मन बना लिया है। आरएलपी छोड़कर उम्मेदाराम बेनीवाल कांग्रेस में आए हैं। पूर्व मंत्री हरीश चौधरी के खिलाफ वे बायतू से चुनाव लड़ चुके हैं और 1000 वोटों के मार्जिन से चुनाव हारे थे। अब यहां से भी विरोध के सुर उठना लाजमी है। बात करते हैं अलवर लोकसभा सीट की, तो यहां से भाजपा ने भूपेंद्र यादव हैं जो केंद्रीय मंत्री, उनको कैंडिडेट चुना है। वहीं कांग्रेस ने ललित यादव को टिकट दे दिया है। कांग्रेस के इस फैसले से करण सिंह यादव ने कांग्रेस छोड़ दी है, बलबीर सिंह छिल्लर ने भी कांग्रेस छोड़ दी है। एक और बात जो गौर करने वाली है कि इस सीट पर पहले से ही भंवर जितेंद्र सिंह का कई मुद्दों पर विरोध रहा है। अब ललित यादव का भी विरोध कर रहे हैं कार्यकर्ता। यहां भी कांग्रेस को भितरघात का खतरा है।
तो अभी महज 25 सीटों पर कांग्रेस-भाजपा दोनों पार्टियों ने अपने कैंडिडेट डिक्लेयर किए हैं, जहां उन्होंने उन्हें सीधे चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। तो चुनावी समर में अभी रण पूरी तरह नहीं सज पाया है। दोनों ही पार्टियों को कैंडिडेट चुनने में पसीने छूट रहे हैं। सियासी समीकरणों के सामने ही पार्टी कार्यकर्ताओं की भावनाओं का भी ख्याल रखना पड़ रहा है। देखते हैं कैसे उभरते हैं दोनों ही दल। फिलहाल के लिए बस इतना ही। हाँ, आखिर में यह कहना चाहूँगा कि वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें और लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नमस्कार।